अलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गुड मॉर्निंग भारत, मैं हूँ नोश्ट अंडन, आप सभी दोस्तों का इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत है, और आप सभी के माता पिता को, नमस्कार, जैहिन, वंदे मात्रम फ्रेंड्स, लेकर के आगए है, Most Important MCQ, जो कि आपका Railway NTPC Exam के लिए, Very, Very Most Important रहने वाला है फ्रेंड्स, तो वीडियो बिलकुल अंत तक देखना है, और यदि वीडियो अच्छा लगे, वीडियो समझ में आए, तो वीडियो को Like, Share कर देना है, चलिए फ्रेंड्स, पहला प्र अगला प्रशन लेते हैं, अगला प्रशन है, डीजल इंजन के सेक्षन में क्या होता है, तो केमल और केमल वाईू होता है, option number A इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा 21 ohm के सम्मूख मापा गया voltage कितना होगा 21 volt के सम्मूख मापा गया voltage कितना होगा ये आपको बता देना है friends तो देखिए इस 21 को हम लोग क्या करेंगे 4 volt से गुना कर देंगे तो इस प्रकार फे क्या हो जाएगा आपको बता देना है वर्फा का जल दे रखा है भारी जल दे रखा है नल का जल दे रखा है और क्या है आसुत जल दे रखा है तो जल का सुद्धतम रूप कौन है आपको बता देना है वर्फा का जल हमारा क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number A क्या हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा अगला प्रश्न लेते हैं अगला प्रश्न है LTTI कहां का सैन्य संगठन है ठीक है LTTE है और ये कहां का सैन्य संगठन है आपको बता देना है तो ये क्या है आपका स्रिलंका का स्यनिस अंगठन है option number D इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ठीक है LBW किसे संबंधीत है LBW किसे संबंधीत है सबको पता है बच्चा बच्चा जानता है ठीक है cricket से संबंधीत है option number B इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा विजय नगर समराज के पुरा औसेस कहां पर मिले हैं आपको बता देना है तो कहां पर मिला है हमपी पर मिला है option number B इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा निम्न लिखित में से कौन सा समुदरी बंदर गाह नहीं है तो option में आपका कोचीन दे रखा है, पारा दूइब दे रखा है, विसाखा पतनम दे रखा है, रामिस्वरम दे रखा है, तो कौन हमारा क्या है, समुद्री बंदरगाह नहीं है, तो रामिस्वरम हमारा क्या है, समुद्री बंदरगाह नहीं है, बाकि आपका जो कोचीन दे पारा दूइब दे रखा है और विसाखा पटनम दे रखा है ये तीनों के तीनों आपका क्या है समुद्रिय बंदरगाह है ठीक है समुद्रिय मील किसकी एक इकाई है आपको बताना है फ्रेंट्स तो किसकी इकाई है समुद्रिय मील नौ परिवहन की इकाई है ऑप्सन नमब जान मंदल के लिए, राष्ट पती के पद के लिए, और उप राष्ट पती के पद के लिए, इन सभी के लिए क्या है आपका भारतिय निर्वाचन आयो, ठीक है, क्या कराता है, चुनाओ कराता है, तो option number D, इस प्रश्ण का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, उर्जा क्या है friends, उर्जा क्या है, काम करने की छमता को हम लोग उर्जा बोलते हैं, इसमें दे रखा है, option number F, option number F क्या हो जाएगा, इस प्रश्ण का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, गेज दाव किसके बराबर है, आपको बता देना है, option में दे रखा है, पूर्ण दाव, वायू मंदलिय दा ठीक है, तो गेज किसके बराबर होता है, option number D, उर्ण दाव कम वायू मंदलिय दाव क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ओजोन छीरता का प्रत्यक्च प्रभाव कौन है, आपको बता देना है, तो ओजोन छीरता का प्रत्यक्च प्रभाव है, वो है आ आपका ओजोन छीरता का प्रत्यक्च प्रभाव है, ठीक है, आगे बात करते हैं, अगला प्रशन लेते हैं, अगला प्रशन है, किसी वाहन की गती मापक यंत्र बताता है, तो क्या बताता है, आपको बता देना है, तो उसकी क्या है, आपका छडिकता को बताता है, छडिक ऑंसर हो जाएगा, थीक है, निमन लिखित में से, किसकी माप potencometer से नहीं की जा सकती, थीक है, पotencometer फे नहीं की जा सकती, तो किसका माप हम लोग pot timelingometer फे नहीं करते हैं, फ्रेंज, तो power का सकती का माप है, वो हम लोग क्या है, potuciometer फे नहीं कर फकते हैं option number B इस प्रश्न का सही answer हो जाएगा भोपाल gas तराजदी में किस gas के रिषने से लोगों की मृत्यू हुई थी ठीक है भोपाल gas तराजदी में क्या है किस gas के रिषने से क्या है लोगों की मृत्यू हुई थी तो MIC जो gas है उसका रिषाव के कारण क्या है आपका लोगों के मृत्यू हो गई थी ठीक है अगला प्रश्न है भारी मसीनों में निम्न लिखित में से किसको इसनेहक के रूप में प्रयूक्त किया जाता है तो भारी मसीनों में किसको इसनेहक के रूप में प्रयूक्त किया तो गृफाइट प्रयोक्त किया जाता है option number A इस प्रश्ण का सही आन्सर हो जाएगा ठीक है वर्षा की बूदें गोल होती है इसका कारण क्या है आपको बता देना है तो वर्फा की बूदेंग्यों जो गोल होना है इसका कारण क्या है प्रिष्ट तनाव होता है option number P इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा घरेलू वाइरिंग में स्वीच को हमेशा कहां इस्थापित किया जाता है तो घरेलू वाइरिंग में स्वीच को हमेशा कहां पर इस्थापित किया जाता है तो क्या है आपका लाइव वाइर में किया जाता है Option number 3 इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ठीक है कोईले का सुधतम रूप निम्नलिखीत में से क्या है कोईले का सुधतम रूप बता देना है तो इंतरा साइट जो कोईला है वो सबसे क्या है उच्च क्वालिटी का कोईला माना जाता है सबसे सुधतम कोईला माना जाता है तो Option number 3 इंतरा साइट क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है आटो पाइक्स में जली ब्रेक किस सिध्धान पर कारे करता है तो आटो मुबाइल में जो जली है ब्रेक है वो क्या है आपका पास्कल के सिध्धान पर कारे करता है Option number 3 इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ठीक है अगला प्रश्न लेते हैं अगला प्रश्न है 18 कैरेट सोना में सोना का प्रतिसत होता है 18 कैरेट के जो सोना होता है उसमें सोना का प्रतिसत कितना होता है तो 75 प्रतिसत होता है option number D इसका सही answer हो जाएगा ठीक है अगरा प्रश्न है chloromycetine है chloromycetine क्या है तो chloromycetine एक क्या है एंटी बायोटीक है option number B इसका सही answer हो जाएगा ठीक है निम्नलिखित में निम्न लिखित में से कौन सा electronic bulb है, कौन आपका electronic bulb है आपको बता देना है, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमारा diode दे रखा है, diode हमारा क्या है, एक electronic bulb होता है, option number P, इसका सही answer हो जाएगा, ठीक है, तत्व सिलिकान निम्न लिखित में उपस्थीत होता है, तो तत्व जो सिलि अपरन नमबर V, इसका सही answer हो जाएगा, ठीक है, निम्न लिखित में से कौन सा आधुनिक टैंक है आधुनिक टैंक आपको बता देना है भीम दे रखा है अकास दे रखा है अरजून दे रखा है और प्रित्वी दे रखा है ठीक है देखे इन सब में से आपका आधुनिक टैंक की बात करें तो इसमें से सबस्क्राइब आधुनिक क्या है हमारा अरजून ह इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है एक परिपूर गैंस किसका अनुवर्तन करता है तो किसका अनुवर्तन करता है तो बायल्स नियम और चार्ल्स के नियम दोनों का क्या है अनुवर्तन करता है अप्सन नमबर फ्री इसका सही आंसर हो जाएगा ठीक है सरकीट का पूर प्रतिरोध किसका कितना होता है ठीक है सरकीट का जो पूर प्रतिरोध है वो कितना होता है फ्रेंट्स तो 25 ओम होता है option number A इस प्रश्न का क्या है सही answer हो जाएगा ठीक है तो ये था फ्रेंट्स most important MCQ उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा helpful ल लगा है तो वीडियो को like share कर देना है और आगे इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को subscribe कर लेना है चलिए फ्रेंट्स फिर मिलेंगे हैसी वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए और एकदम सामदार तरीके से एकदम जबर्जस्त तरीके से नमसकार जैहिन वंदे मातरम